नमस्कार दोस्तों, ASHISH THE EDUCATION FOUNDATION में आपका हार्दिक स्वागत है। साप्ताहिक current affairs में आज फिर से लेकर आए हैं हम 8 से 14 जुलाई 2019 तक का current affairs, जो IAS, PCS, SSC, CTET, UGC NET, NTA, any one day exam के लिए आपके लिए ये बहुत ही लाभकारी हो सकता है, जिसके सोर्स हैं PIB internet, Lok Sabha TV, Rajya Sabha TV, news etcetera है। मैं हूं आपका दोस्त राम बाबू बुरी। हमारे इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। चलो हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम हम बात करते हैं कि कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर तथा भारत में संयुक्त विश्व खाद्य कार्यक्रम UNWFP के प्रतिनिधि एवं निदेशक डॉक्टर हमीद नूरू ने 8 जुलाई 2019 को नई दिल्ली में भारत में खाद्य और पोषण सुरक्षा के लिए UNWFP के साथ 50 वर्षों की भागीदारी पूरी होने के अवसर पर कॉफ़ी टेबल बुक का विमोचन किया है। इसके महत्वपूर्ण बिंदुओं की हम बात करते हैं तो कॉफ़ी टेबल बुक में सरकार उन प्रयासों की जानकारी दी गई है, सरकार के द्वारा उन प्रयासों की जानकारी दी गई है जिनके तहत सरकार देश को भूख और कुपोषण से मुक्त करने के लिए प्रतिबद्ध है। इस पुस्तक में विश्व खाद्य कार्यक्रम की भूमिका दिखाई गई है। खाद्य और पोषण सुरक्षा के अलावा हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, पशुधन में सुधार, डेयरी विकास इत्यादि के बारे में भी इस पुस्तक में जानकारी दी गई है। ये आपके सामने इस कॉफ़ी टेबल बुक का विमोचन किया जा रहा है। अगली खबर की नजर तरफ नजर डालते हैं। 8 जुलाई 2019 को नई दिल्ली में राज्य कृषि मंत्रियों का एक सम्मेलन आयोजित किया गया है, जिसमें इसके महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात करते हैं। आम बजट 2019-20 की घोषणा के बाद राज्यों के साथ यह पहला सम्मेलन है। इसके अंतर्गत 12 राज्यों के कृषि मंत्री और अन्य राज्यों के वरिष्ठ अधिकारी सम्मेलन में उपस्थित हुए हैं। अगली खबर है, भारतीय नौसेना का पोत तरकस 8 जुलाई 2019 को 3 दिवसीय यात्रा पर तंजीर मोरक्को पहुंच गया है। यह यात्रा समुद्री तैनाती के संबंध में भारतीय नौसेना का मौजूदा गतिविधि के अंग के रूप में है, जो भूमध्य सागर, अफ्रीका और यूरोप में हो रही है। इस यात्रा से भारत और मोरक्को के बीच के संबंध जो होंगे वो प्रगाढ़ होंगे। इसके महत्वपूर्ण बिंदु है, यह जहाज भारतीय नौसेना का एक उन्नत फ्रिगेट है और विभिन्न प्रकार के हथियारों तथा दूर संवेदी उपकरणों से लैस है, जिसके कमांडर वर्तमान में कैप्टन सतीश वासुदेव है। यह फ्रिगेट तीन आयामी खतरों से निपटने में कुशल है। जहाज भारतीय नौसेना के पश्चिमी बेड़े का अंग है और पश्चिमी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief के अधीन आता है। आईएनएस तरकस मोरक्को की शाही नौसेना के जहाज़ों के साथ समुद्र में अभ्यास भी करता है। ये आपके सामने आईएनएस तरकस की कुछ तस्वीरें नजर आ रही है। अगली खबर है, स्वास्थ्य मंत्री मंत्रालय ने 8 जुलाई 2019 को मानव अंग प्रत्यारोपण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की रजत जयंती मनाई है। इसके महत्वपूर्ण बिंदु है, श्री अश्विनी कुमार चौबे ने मानव अंग प्रत्यारोपण अधिनियम THOA उन्नीस सौ चौरानवे के रजत जयंती संस्करण का भी अनावरण किया और million for billion million for a billion उद्देश्य के लिए ऑनलाइन प्रणाली का शुभारंभ किया।
अगली खबर है, मानव संसाधन विकास मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक ने 8 जुलाई 2019 को नई दिल्ली में पाँच दिवसीय smart India hackathon S H S I H 2019 hardware संस्करण के ग्रैंड फिनाले का उद्घाटन किया है। इसके महत्वपूर्ण बिंदु है, स्मार्ट इंडिया हैकाथन 2019 के दूसरे भाग हार्डवेयर संस्करण के ग्रैंड फिनाले का आयोजन 8 से 12 जुलाई 2019 तक देश भर में किया जा रहा है। एस आई एच की शुरुआत दो वर्ष 2017 में की गई थी, जिसमें लगभग पचास हज़ार छात्रों ने भाग लिया था, जबकि 2018 में लगभग एक छात्रों ने भाग लिया था। इस साल 2019 में इस संख्या में और वृद्धि हो गई और लगभग दो लाख छात्र इसमें भाग ले रहे हैं। स्मार्ट इंडिया हैकाथन 2019 हार्डवेयर संस्करण में समस्याएँ मोटे तौर पर कृषि और ग्रामीण विकास, खाद्य प्रौद्योगिकी, अपशिष्ट प्रबंधन, स्वच्छ जल, नवीनी नवीकरणीय ऊर्जा, स्वास्थ्य सेवा और जैव चिकित्सा उपकरणों, स्मार्ट वाहनों, रोबोटिक्स और ड्रोन सुरक्षा और निगरानी, स्मार्ट संचार, खेल और फिटनेस, सतत पर्यावरण, स्मार्ट टेक्सटाइल, स्मार्ट सिटीज क्षेत्रों पर आधारित है। समस्या की प्रकृति के आधार पर चयनित विचारों और समाधानों के लिए प्रतिभागी टीमों को नगद पुरस्कार दिया जाएगा। साधारण समस्याओं के लिए पचास हज़ार रुपये, पेचीदा समस्याओं को हल करने के लिए पचहत्तर हज़ार रुपये और जटिल समस्याओं को हल करने के लिए एक लाख रुपए से सम्मानित किया जाएगा। अगली खबर है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण N H I N H I ने 8 जुलाई 2019 को केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री श्री नितिन नितिन गडकरी और सड़क परिवहन राजमार्ग राज्य मंत्री श्री जन मंत्री श्री जनरल सेवानिवृत्त वी के सिंह के उपस्थिति में राष्ट्रीय निवेश एवं अवसंरचना कोष एन आई आई एफ के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। इसके महत्वपूर्ण बिंदु है, एन आई आई एफ एक कोष है जिसका प्रयोग भारत सरकार द्वारा देश में बुनियादी ढांचा और क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है। समझौता ज्ञापन एस पी वी के गठन में सहयोग से संबंधित है ताकि भविष्य में एन एच I द्वारा पूरी की जाने वाली बड़े आकार की सड़क परियोजनाओं के लिए फंड व्यवस्था को क्रियान्वित किया जा सके। फंडिंग की नए वैकल्पिक स्रोत की व्यवस्था देख रेख की देखरेख एन एच I द्वारा की जा रही है ताकि उन अंतर्राष्ट्रीय निवेशकों और फंड हाउसों को आकर्षित किया जा सके जो भारत में सड़क परियोजनाओं में निवेश करने के इच्छुक है लेकिन परियोजना के निष्पादन से संबंधित जोखिम लेने के लिए उत्सुक नहीं है। केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने डीएनए प्रौद्योगिकी उपयोग एवं अनुप्रयोग विनिमय विधेयक 2019 8 जुलाई 2019 को लोकसभा में पेश किया है। इसके विधेयक के महत्वपूर्ण बिंदु है। विधेयक प्रस्तुत करते हुए डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि यह विधेयक गुमशुदा व्यक्तियों, पीड़ितों, दोषियों, विचाराधीनों, कैदियों आदि अज्ञात मृत व्यक्तियों की पहचान के लिए डीएनए प्रौद्योगिकी उपयोग एवं अनुप्रयोग से के विनियमन से संबंधित है। डीएनए प्रौद्योगिकी उपयोग एवं अनुप्रयोग विनिमय विनियमन विधेयक 2019 का प्राथमिक उद्देश्य देश की न्याय प्रणाली को सहायता और मजबूती प्रदान करने के लिए डीएनए आधारित फोरेंसिक प्रौद्योगिकी के अनुप्रयोग का विस्तार करना है। प्रस्तावित कानून डीएनए प्रमाण के अनुप्रयोग को सक्षम बनाकर आपराधिक न्याय प्रणाली को सशक्त करेगा, जिसको अपराध जांच में सर्वोच्च मानक समझा जाता है। प्रस्तावित विधेयक में डीएनए परीक्षण में शामिल सभी प्रयोगशालाओं में यूनिफॉर्म कोड ऑफ प्रैक्टिस के विकास की गति को प्रदान करेगा। अगली खबर है, कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय ने 8 जुलाई 2019 को कौशल युवा संवाद का शुभारंभ किया है। इससे महत्वपूर्ण खबर है, 15 जुलाई 2019 को विश्व युवा कौशल दिवस मनाने और कौशल मिशन कौशल भारत मिशन की चौथी वर्षगांठ के अवसर पर कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने कौशल युवा संवाद एक युवा संवाद शुरू करने की घोषणा की थी की है। 8 से 10 जुलाई 2019 के बीच आयोजित होने वाले कौशल युवा संवाद का उद्देश्य सभी कौशल परीक्षण शिक्षण केंद्रों में युवाओं के साथ एक खुला संवाद करना है, ताकि उनके मतों, विचारों और अवसरों के सिफारिशों को सुना जा सके, जिससे मौजूदा कार्यक्रमों को बेहतर बनाने में मंत्रालय को की मदद मिल सकती है। कौशल युवा संवाद का आयोजन सभी स्किल इंडिया प्रशिक्षण केंद्रों पर किया जाएगा, जिनमें प्रधानमंत्री कौशल केंद्र पी एम के के, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान आई टी आई पॉलिटेक्निक, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना P M K V Y, जन शिक्षण संस्थान D D U G K Y केंद्र तथा देश भर के अन्य शुल्क आधारित प्रशिक्षण केंद्र शामिल है। प्रत्येक प्रशिक्षण केंद्र को संवाद में भाग के लिए कम से कम 20 उम्मीदवारों को आमंत्रित करना होगा। संवाद के बाद कौशल युवा सम्मान की सम्मान की सिफारिशें मंत्रालय के एक portal H T T P S W W W N S D C India dot O R G oblique K Y S oblique के माध्यम से प्रस्तुत की जाएगी। चयनित विद्यार्थी या उम्मीदवारों को 15 जुलाई 2019 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रियों के साथ एक खुली बातचीत करने का लिए आमंत्रित किया जाएगा। युवा कौशल विकास के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा हर साल 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस डब्ल्यू वाई एस डी के रूप में मनाती है। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के कुशल मार्गदर्शन में 15 जुलाई 2015 को शुरू किया गया राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन स्किल इंडिया मिशन तेजी से आगे बढ़ रहा है। अगली खबर है, भारत आसियान त्रिगुट व्यापार मंत्रियों की बैठक 9 जुलाई 2019 को नई दिल्ली में आयोजित की गई, जिसका उद्देश्य वर्तमान में जारी क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी आर सी ई पी पर अनौपचारिक सलाह मशवरा करना था। इसे महत्वपूर्ण बिंदु है। इस बैठक में केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग उद्योग और रेल मंत्री श्री पीयूष गोयल, थाईलैंड की कार्यवाहक वाणिज्य मंत्री सुश्री चटिमा ब्यूनफ्रासारा, इंडोनेशिया के व्यापार मंत्री एनगेर तियास्तो लुकिता, आसियान के महासचिव लिम जोक होई और आरसीईपी के टीएनसी अध्यक्ष श्री ईमान पेम्ब्योगो ने भाग लिया है। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग तथा रेल मंत्री श्री पीयूष गोयल ने 8 जुलाई 2019 को नई दिल्ली में इंडोनेशिया के व्यापार मंत्री श्री एन गेरतियास्तो लुकिता के साथ द्विस्तरीय बैठक की, जिससे संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु है। यह बैठक आसियान व्यापार मंत्रियों के साथ तीन मंत्रियों तीन मंत्रियों जिसको ट्रोइका की नाम से जाना जाता है, की बैठक की पृष्ठभूमि में आयोजित की गई थी। श्री पीयूष गोयल ने इंडोनेशिया के साथ भारत के व्यापार घाटे के बारे में भी चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि व्यापार घाटा 2018-19 के बाद दस दशमलव सत्तावन बिलियन डॉलर का हो गया है। व्यापार संतुलन इंडोनेशिया के पक्ष में है। द्विपक्षीय व्यापार 2018-19 के दौरान इक्कीस दशमलव तेरह बिलियन डॉलर का रहा है। आसियान क्षेत्र में इंडोनेशिया भारत का दूसरा सबसे बड़ा व्यापार सहयोगी है, जबकि सिंगापुर पहले स्थान पर है। वाणिज्य और उद्योग मंत्री ने आग्रह किया कि भारत के फ्रोजन हलाल बुफेलो मीट एफएचबीएम पर कोटा और प्रतिबंध नहीं लगाया जाए और आयात को वितरकों तथा सीधे पहुंचने की छूट दी जाए। इंडोनेशिया ने कहा कि प्राधिकृत निर्यातकों पर कोई कोटा प्रतिबंध लागू नहीं होगा यदि वे गुणवत्ता बनाए रखते हैं तो। इंडोनेशिया ने आश्वस्त किया है कि वे भारत से चीनी का आयात करेगा, इसके लिए टैरिफ में कमी की जाएगी और भारत की जरूरतों के मुताबिक मानकों का नियमन किया जाएगा। श्री पीयूष गोयल ने इंडोनेशिया से आग्रह किया है कि भारत इंडोनेशिया द्विपक्षीय व्यापार मंत्री फोरम BTMF की अगली बैठक जल्द से जल्द जकार्ता में आयोजित की जानी चाहिए। अगली खबर है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अंतर्राज्यीय अंतर्राज्यीय नदियों के जल और नदी घाटी से संबंधित विवादों के न्यायिक निर्णय के लिए अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद I S R W D W D अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन को मंजूरी दे दी है। इससे महत्वपूर्ण बिंदु यह अंतर्राज्यीय नदी जल विवादों के न्यायिक निर्णय को और सरल और कारगर बनाएगा। न्यायिक निर्णय के लिए कड़ी समय सीमा निर्धारण और विभिन्न बेंचों के साथ एकल ट्रिब्यूनल के गठन से अंतर्राज्यीय नदियों से संबंधित विवादों का तेजी से समाधान करने में मदद मिलेगी। इस विधेयक में संशोधनों से ट्रिब्यूनल को सौंपे गए जल विवादों में न्यायिक विवादों के न्यायिक निर्णय में तेजी आएगी। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल ने बच्चों को यौन अपराधों से सुरक्षा प्रदान करने के लिए ऐतिहासिक फैसला लेते हुए बाल यौन अपराध संरक्षण कानून 2012 पोक्सो में संशोधन को मंजूरी दे दी है। इस पोक्सो 2012 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु है। इसमें बच्चों से जुड़े यौन अपराधों के लिए मृत्युदंड सहित सख्त दंडात्मक प्रावधान किए गए हैं। इस कानून में संशोधन के जरिए कड़े दंडात्मक प्रावधानों से बच्चों से जुड़े यौन अपराधों में कमी आने की संभावना है। इससे विपत्ति में फंसे बच्चों के हितों की रक्षा हो सकेगी और उनकी सुरक्षा और सम्मान सुनिश्चित किया जा सकेगा। संशोधन का लक्ष्य बच्चों से जुड़े अपराधों के मामले में दंडात्मक व्यवस्थाओं को अधिक स्पष्ट करना है। पोक्सो अधिनियम 2012 के यौन अपराधों, यौन शोषण और अश्लील सामग्री से सुरक्षा प्रदान करने के लिए लाया गया था। इसका उद्देश्य बच्चों के हितों की रक्षा करना और उनका कल्याण सुनिश्चित करना है। अधिनियम के तहत बच्चे 18 साल की कम उम्र के व्यक्ति के रूप में परिभाषित किया गया है। अधिनियम के तहत बच्चे को 18 साल की कम उम्र के व्यक्ति के रूप में परिभाषित किया गया है। यह कानून लैंगिक समानता पर आधारित है।
अगली खबर है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की आर्थिक समिति ने पूरे देश में ग्रामीण सड़क कनेक्टिविटी को प्रोत्साहित करने के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना third P M G S Y third launch करने को मंजूरी दे दी है। इससे महत्वपूर्ण बिंदु, इससे संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु है, इस योजना में एक छोर से दूसरे छोर के मार्गों तथा रिहायशी क्षेत्रों को ग्रामीण कृषि बाजारों जी आर ए एम, उच्च माध्यमिक विद्यालयों, अस्पतालों से जोड़ने वाली प्रमुख ग्रामीण सड़कें शामिल है। P M G S Y third योजना के अंतर्गत राज्यों में एक लाख पच्चीस हजार किलोमीटर लंबी सड़कों को मजबूत बनाने का प्रस्ताव किया गया है। इससे ग्रामीण कृषि बाजारों, ग्रामीण कृषि बाजारों, उच्च माध्यमिक विद्यालयों, अस्पतालों से आवाजाही आसान और तेज होगी। P M G S Y के अंतर्गत बनी सड़कों का उचित रखरखाव किया जाएगा। परियोजना की अनुमानित लागत, लागत अस्सी हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए, जिसमें केंद्रीय हिस्सा तिरपन हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए, जबकि राज्यों का हिस्सा छब्बीस हज़ार चार सौ पचास करोड़ रुपए है। केंद्र और राज्यों के बीच निधियों की हिस्सेदारी साठ अनुपात चालीस के रूप में होगी, लेकिन आठ पूर्वोत्तर राज्यों तथा तीन हिमालय राज्यों जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में ये हिस्सेदारी नब्बे दस अनुपात में होगी। परियोजना की जो अवधि होगी वो 2019-20 से 2024-25 होगी। सड़कों का चयन आबादी, बाजार, शैक्षणिक तथा चिकित्सा सुविधाओं आदि मानकों के आधार पर सड़क विशेष द्वारा प्राप्त किए गए अंकों में से कुल अंकों के आधार पर किया जाएगा। मैदानी क्षेत्रों में डेढ़ सौ मीटर तक के पुलों का निर्माण और हिमालय तथा पूर्वोत्तर राज्यों में 200 मीटर तक के पुलों के निर्माण का प्रस्ताव है, जो वर्तमान में मैदानी क्षेत्रों में पिचहत्तर मीटर और हिमालय क्षेत्रों, हिमालय क्षेत्रों और पूर्वोत्तर राज्यों में यह 100 मीटर के पास है। राज्यों के, राज्यों से P M G S Y third launch किए जाने से पहले समझौता ज्ञापन करने को कहा जाएगा, ताकि P M G S Y के अंतर्गत पाँच वर्ष की निर्माण रखरखाव अवधि के बाद सड़कों के रखरखाव के लिए पर्याप्त धन उपलब्ध कराया जा सके। वित्त मंत्री ने वर्ष 2018-19 के अपने बजट भाषण में P M G S Y third योजना की घोषणा की थी। मंत्रिमंडल की आर्थिक समिति ने 9 अगस्त 2018 में अपनी बैठक में P M G S Y first और P M G S Y second को बारहवीं पंचवर्षीय योजना से आगे जारी रखने तथा मार्च 2019 तक P M G S Y first के अंतर्गत शेष पात्र रिहायशी क्षेत्रों को कवर करने, जबकि मार्च 2020 तक P M G S Y second और चिन्हित एल डब्ल्यू ई ब्लॉकों के रिहायशी क्षेत्रों में 100 से दो सौ उनचास आबादी को कवर करना जारी रखने की स्वीकृति दी गई थी। P M G S Y दिसंबर 2000 में लॉन्च की गई थी। इसका जिसका उद्देश्य निर्धारित आकार 2001 की जनगणना के अनुसार 500 प्लस मैदानी क्षेत्र तथा प्लस पूर्वोत्तर पर्वतीय जनजातीय और रेगिस्तानी क्षेत्र के कनेक्टिविटी से अछूते पात्र रिहायशी के लिए सभी मौसम के अनुकूल एकल सड़क कनेक्टिविटी प्रदान करना था, ताकि क्षेत्र का समग्र सामाजिक आर्थिक विकास हो सके। सत्तानवे प्रतिशत पात्र संभाव्य रिहायशी क्षेत्र सभी मौसम के लिए अनुकूल सड़कों से जुड़ गए हैं। सरकार ने P M G S Y के अंतर्गत 2016 में चरमपथ, चरमपंथ।
प्रभावित क्षेत्रों के लिए पृथक सड़क कनेक्टिविटी परियोजना चरमपंथ प्रभावित क्षेत्र के लिए सड़क कनेक्टिविटी परियोजना R C P L W E A launch की है, ताकि सुरक्षा और संचार व्यवस्था की दृष्टि से गंभीर चौवालीस जिलों में आवश्यक पुलियों तथा आड़े तिरछे प्रतिकूल जल निकासी ढांचे के साथ सभी मौसम के अनुकूल रोड कनेक्टिविटी प्रदान की जा सके। इस योजना के अंतर्गत पाँच हज़ार छियासठ किलोमीटर लंबी सड़कों को मंजूरी दी गई है। अगली खबर है, केंद्रीय रसायन एवं उर्वरक मंत्री श्री डी वी सदानंद गौड़ा ने 10 जुलाई 2019 को नई दिल्ली में उर्वरक सब्सिडी के प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के दूसरे चरण अर्थात D B T two point zero का शुभारंभ किया है। इसके महत्वपूर्ण बिंदु है, उर्वरक विभाग डी ओ एफ ने देश भर में उर्वरक सब्सिडी का प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण डीबीटी प्रणाली के प्रथम चरण को कार्यान्वित किया है, जिसे मार्च 2018 से अमल में लाया गया है। आम जनता उर्वरक विभाग की ई उर्वरक वेबसाइट उर्वरक डॉट निक डॉट इन पर को क्लिक करके डैशबोर्ड पर अपनी पहुंच सुनिश्चित कर सकते हैं। नेक्स्ट खबर है, मिशन रक्षा ज्ञान शक्ति एम आर जी एस को बढ़ावा देने के लिए रक्षा मंत्री के रक्षा उत्पादन विभाग तथा विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के राष्ट्रीय अनुसंधान विकास निगम के बौद्धिक संपदा सुविधा प्रकोष्ठ I P F C के बीच 9 जुलाई को एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है, जिससे महत्वपूर्ण बिंदु, इसके, इससे संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु है, I P F C और एन आर डी सी के बीच साझेदारी से भारतीय रक्षा उद्योग में नवाचार और बौद्धिक संपदा अधिकारों I P R की संस्कृति को बढ़ावा देने की दिशा में रक्षा मंत्रालय के प्रयासों को प्रोत्साहन देने के साथ ही इन प्रयासों में किसी तरह की कमी को भी दूर किया जा सकेगा, किसी भी तरह की कमी को दूर किया जा सकेगा। भारतीय रक्षा विनिर्माण क्षेत्र में नवाचार की संस्कृति को विकसित करने के उद्देश्य से मिशन रक्षा ज्ञान शक्ति की शुरुआत की गई थी। इस मिशन के तहत गुणवत्ता आश्वासन महानिदेशालय डी जी क्यू ए के तत्वाधान में एक बौद्धिक संपदा सुविधा प्रकोष्ठ की स्थापना की गई है, जिसने एक साल के भीतर बारह हजार से अधिक कर्मियों को I P R का प्रशिक्षण देने का चुनौतीपूर्ण लक्ष्य प्राप्त कर लिया है और उन्हें एक हजार से अधिक नए I P R आवेदन दाखिल करने का अवसर भी प्रदान किया गया है। अगली खबर है, आवास और शहरी मंत्रालयों के मामलों के मंत्रालय सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा ने कहा कि किफायती आवास परियोजनाएं एल एच पी के लिए चयनित स्थल लाइव प्रदर्शन के लिए खुली प्रयोगशाला के रूप में सेवा प्रदान करेंगे। इससे महत्वपूर्ण संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु है, ये परियोजनाएं शिक्षा जगत, मीडिया और इस क्षेत्र में कार्य करने वाली संस्थाओं को आकर्षित करेगी। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 2 मार्च 2019 को विज्ञान भवन नई दिल्ली में कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी इंडिया CTI 2019 expo सम्मेलन का उद्घाटन किया था। यह सम्मेलन global housing technology challenge India, India GHTC India के अंतर्गत आयोजित किया गया था। GHTC India का उद्देश्य पूरे विश्व में सराहे गए वैकल्पिक निर्माण तकनीकों का उपयोग करना है ताकि किफायती आवासों का निर्माण आसानी से हो सके। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 2019-20 के निर्माण और प्रौद्योगिकी निर्माण प्रौद्योगिकी वर्ष घोषित किया है। अर्थात प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 2019-20 के वर्ष को निर्माण प्रौद्योगिकी वर्ष घोषित किया है। GHTC इंडिया के तहत छह चयनित स्थल निम्न प्रकार से हैं, जैसे कि इंदौर, राजकोट, चेन्नई, रांची, अगरतला, लखनऊ। इन शहरों में आवासों का निर्माण किया जाएगा। छह विशिष्ट वैकल्पिक तकनीकों के लिए कुल छः हज़ार तीन सौ अड़सठ आवासों का निर्माण किया जाएगा। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के अंतर्गत बनने वाले इन आवासों के वैश्विक जलवायु स्थितियों के अनुकूल बनाया जाएगा। अगली खबर है, द्वितीय द्वितीय भारत रूस रणनीतिक आर्थिक संवाद I R S E D 10 जुलाई 2019 को नई दिल्ली में राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था, जिसको नीति आयोग के नाम से जानते हैं, के उपाध्यक्ष डॉक्टर राजीव कुमार और रूसी संघ के उप आर्थिक विकास मंत्री श्री तिमूर मेकसिमोव की अध्यक्षता में आयोजित किया गया the second India Russia strategic economic dialogue. ठीक है, नेक्स्ट इससे महत्वपूर्ण बिंदु है, भारत रूस रणनीतिक आर्थिक संवाद की दूसरी बैठक में सही बैठक में सहयोग के परम, छह प्रमुख क्षेत्रों पर फोकस किया गया है, जिसका पहला क्षेत्र है परिवहन अवसंरचना के प्रौद्योगिकी का विकास करना है, दूसरा क्षेत्र है कृषि एवं कृषि प्रसंस्करण क्षेत्र का विकास करना है, तीसरा है छोटे एवं मझोले व्यवसाय को सहयोग करना है, चौथा है डिजिटल रूपांतरण एवं उद्भव फ्रंटियर प्रौद्योगिकी विकसित करना है, पांचवा है व्यापार, बैंकिंग, वित्त एवं उद्योग क्षेत्र में सहयोग करना है, छठा है पर्यटन एवं कनेक्टिविटी क्षेत्र को भी शामिल इसमें किया गया है। पाँच अक्टूबर 2018 को नई दिल्ली में भारत रूस द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन के उन्नीसवें संस्करण के दौरान नीति आयोग और रूस के आर्थिक विकास मंत्रालय के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर के बाद I R S E D की शुरुआत की गई है। भारत रूस रणनीतिक आर्थिक संवाद की प्रथम बैठक 25 से 26 नवंबर 2018 को सेंट पीटर्सबर्ग में थी। अगली खबर है, केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने 11 जुलाई 2019 को विश्व जनसंख्या दिवस 2019 के अवसर पर जनसंख्या एवं विकास पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आईसीपीडी से संबंधित राष्ट्रीय कार्यशाला, जिसको at the rate fifty twenty five years leveraging partnership के उद्घाटन के अवसर पर कहा, आइए हम सब रोकथाम की जाने वाली बीमारियों से किसी गर्भवती महिला और बच्चे को की मृत्यु न होने दे। इससे महत्वपूर्ण बिंदु, संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु है, 25 साल पहले उन्नीस सौ चौरानवे में इसी दिन काहिरा में महत्वपूर्ण आईसीपीडी का आयोजन हुआ था। विश्व जनसंख्या दिवस 2019 पर ऐतिहासिक अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या और विकास सम्मेलन आईसीपीडी उन्नीस सौ चौरानवे काहिरा के 25 वर्ष पूरे हो गए हैं। भारत सरकार ने बेहतर मातृ शिशु स्वास्थ्य हासिल करने के लिए जन्म अंतर पर विशेष जोर दिया गया है। इसे ध्यान में रखते हुए नए संवाद आईईसी सामग्री डिजाइन की गई है और इसे 11 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया है। आइए अगली खबर पर नजर डालते हैं। फिल्म प्रभाग ने 12 जुलाई 2019 को वृत्तचित्र फिल्म क्लब क्षितिज का, किसका? क्षितिज का आयोजन किया है, शुभारंभ किया है। यह है क्षितिज, ये आपको दिखाई दे रहा होगा एक चित्र में क्षितिज।
इससे महत्वपूर्ण संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु, सराहनीय वृत्तचित्र फिल्मों का अब सार्वजनिक प्रदर्शन भी किया जाएगा। फिल्म प्रेमियों को फिल्म दे फिल्मों को देखने के साथ ही उनके निदेशकों निरीक्षकों के साथ बातचीत करने का मौका भी मिलेगा। क्षितिज का शुभारंभ फिल्म प्रभाग सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा भारतीय वृत्तचित्र निर्माता संघ IDPA के सहयोग से किया गया है। वृत्तचित्र फिल्मों का सार्वजनिक प्रदर्शन हर महीने के दूसरे और चौथे शुक्रवार को शाम पाँच बजे से साढ़े छः बजे तक फिल्म प्रभाग परिसर में किया जाएगा। उद्घाटन फिल्म के तौर पर बेहद सराही गई अजय और विजय बेदी की वृत्तचित्र film secret life of frogs, यह है फिल्म का नाम, यह है ऊपर आपको दिख रहा होगा फ्रॉग मेंढक दिख रहा होगा, secret life life of frogs. Film Prabha की स्थापना वर्ष 1948 में की गई थी और वह तब से निरंतर देश की सामाजिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक कल्पनाओं और वास्तविकताओं का रिकॉर्ड फिल्मों में संजो रहे हैं। अगली खबर है, RAILWAY परिसर में अनधिकृत ब्रांड वाली पानी की बोतलें धड़ल्ले से बेचे जाने के मामले को रोकने के लिए RAILWAY डिपार्टमेंट ने ऑपरेशन थ्रस्ट नाम से एक देशव्यापी अभियान 8-9 जुलाई 2019 को महानिदेशक RAILWAY सुरक्षा बल RAILWAY बोर्ड नई DELHI के निर्देश पर शुरू किया गया है। इसके महत्वपूर्ण बिंदु इसके तहत प्रधान मुख्य सुरक्षा आयुक्तों को इन अनधिकृत गतिविधियों पर लगाम लगाने के आदेश दिया गया है। अभियान के दौरान भारतीय RAILWAY के लगभग सभी प्रमुख स्टेशनों को कवर किया गया है। केंद्रीय वाणिज्य तथा उद्योग और रेल मंत्री श्री पीयूष गोयल 14 जुलाई 2019 से तीन दिन की यात्रा पर ब्रिटेन जाएंगे तथा 15 जुलाई को श्री पीयूष गोयल लंदन में भारत ब्रिटेन संयुक्त आर्थिक व्यापार समिति जेटको की बैठक को संबोधित करेंगे। इसके महत्वपूर्ण बिंदु है, जेटको एक वाणिज्य और उद्योग मंत्री के स्तर पर भारत ब्रिटेन व्यापार तथा आर्थिक संबंधों की समीक्षा करती है। अब तक जेटको की 12 बैठकें हो चुकी है। पिछली बैठक लंदन में 11 जनवरी 2018 को हुई थी। भारत और ब्रिटेन जेटको की स्थापना 13 जनवरी 2005 को की गई थी ताकि रणनीतिक आर्थिक संबंध को आगे बढ़ाया जाए और द्विपक्षीय व्यापार निवेश बढ़ाने के लिए व्यवसाय के उपाय विकसित किए जाएं। वाणिज्य और उद्योग मंत्री ने 16 जुलाई 2019 को लंदन में भारत दिवस के दिवस समारोह में भाग लेंगे। इसका आयोजन संयुक्त रूप से ब्रिटेन की सरकार और लंदन शहर की ओर से किया जा रहा है। इसमें ब्रिटेन तथा भारत के वित्तीय क्षेत्र के 300 से अधिक प्रतिनिधि भाग लेंगे। ब्रिटेन भारत में तीसरा सबसे बड़ा प्रत्यक्ष विदेशी निवेशक है और भारत के प्रमुख व्यापारिक साझेदारों में एक है। भारत और ब्रिटेन का व्यापार 2018 में 13.6 बिलियन यूरो का हुआ, जबकि 2002 में दो से 2018 के बीच दोनों देशों का व्यापार प्रतिवर्ष 8.8% की औसत दर से बढ़ा है। अगली खबर है, केंद्रीय जहाजरानी स्वतंत्र प्रभार रासायनिक और उर्वरक राज्य मंत्री श्री मनसुख मंडाविया ने 12 जुलाई 2019 को एक विशेष और प्रथम अभियान के तहत भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण की एक मालवाहक के एक मालवाहक पोत को डिजिटल रूप से हरी झंडी दिखाते हुए रवाना किया गया है। इससे महत्वपूर्ण बिंदु, ये मालवाहक पोत भूटान से बांग्लादेश के लिए पत्थरों की आपूर्ति करेगा। मालवाहक पोत <clears throat> MV को भारत बांग्लादेश प्रोटोकॉल जलमार्ग के तहत ब्रह्मपुत्र नदी के माध्यम से असम के धुबरी से रवाना किया गया है और यह बांग्लादेश के नारायणगंज तक की यात्रा करेगा। यह प्रथम अवसर है जब किसी भारतीय जलमार्ग का उपयोग दो देशों के बीच माल परिवहन के लिए पारगमन के रूप में किया जा रहा है। इन पत्रों को भूटान के फुट सोलिंग से ट्रकों के माध्यम से 160 किलोमीटर की दूरी तय करके असम स्थित आई डब्ल्यू ए आई की धुबरी जेट्टी तक पहुंचाया जाएगा। इस मालवाहक पोत के माध्यम से एक हज़ार मीट्रिक टन पत्थरों को ले जाया जा रहा है, जबकि सड़क मार्ग से अगर इतने माल को ले जाया जाता तो सत्तर ट्रकों की आवश्यकता होती। यहाँ पर ही आपको एक मैप दिखाई दे रहा है जहाँ पर ये बांग्लादेश है और यहाँ पर आपको I N जो नज़र आ रहा है ये इंडिया का पार्ट है, जो नीचे जो राज्य है ये मेघालय राज्य है, ठीक है। और ऊपर आपको डिजिटल रूप से वहाँ पर मालवाहक पोत का जो रवाना किया गया है, हरी झंडी दिखा रवाना किया गया है। अगली खबर है सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सी एस ओ ने 12 जुलाई 2019 को जून 2019 के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक सी पी आई पर आधारित महंगाई दर के आंकड़े जारी कर दिए हैं। नोट, इससे महत्वपूर्ण बिंदु है, इस दौरान ग्रामीण क्षेत्रों के लिए सी पी आई आधारित महंगाई दर दो दशमलव दो एक फीसदी अनंतिम रही, जो दो हज़ार जून 2018 में चार दशमलव नौ तीन फीसदी थी। इसी तरह शहरी क्षेत्रों के लिए अगर बात करें तो सी पी आई आधारित महंगाई दर जून 2019 में चार दशमलव तैंतीस फीसदी अनंतिम आंकी गई, जो जून 2018 में चार दशमलव आठ पाँच फीसदी थी। अगर शहरी और ग्रामीण दोनों को समग्र रूप से देखा जाए तो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक सी पी आई पर आधारित महंगाई दर जून 2019 में तीन दशमलव अठारह फीसदी अनंतिम आंकी गई, जो जून 2018 में चार दशमलव बानवे फीसदी थी। नेक्स्ट बात करते हैं, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने 12 जुलाई 2019 को जून 2019 के लिए उपभोक्ता खाद्य मूल्य सूचकांक सी एफ पी आई पर आधारित महंगाई के दर आंकड़े भी जारी किए गए हैं। इससे महत्वपूर्ण खबर है, इस दौरान ग्रामीण क्षेत्रों के लिए सी एफ पी आई आधारित महंगाई दर चार दस जीरो दशमलव तियालीस फीसदी अनंतिम रही, जो जून 2018 में तीन दशमलव छियासठ फीसदी थी। इसी तरह शहरी क्षेत्रों के लिए सी एफ पी आई आधारित महंगाई दर जून 2019 में पाँच दशमलव छप्पन फीसदी अनंतिम आंकी गई, जो जून 2018 में एक दशमलव छप्पन फीसदी थी। शहरी एवं ग्रामीण दोनों ही क्षेत्रों पर समग्र रूप से गौर करें तो उपभोक्ता खाद्य मूल्य सूचकांक सी एफ पी आई पर आधारित महंगाई दर जून 2019 में दो दशमलव सत्रह फीसदी अनंतिम रही, जो जून 2018 में दो दशमलव इक्यानवे फीसदी अनंतिम थी। ठीक है, और एक महत्वपूर्ण टॉपिक बात करते हैं जो इस इन्हीं से दोनों टॉपिक से रिलेटेड है। सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सी एस ओ ने उपभोक्ता मूल्य सूचकांक सी पी आई के लिए आधार वर्ष 2010 बराबर सौ से संशोधित करके 2012 बराबर सौ कर दिया।
अगली खबर है, लखनऊ विश्वविद्यालय के मालवीय ऑडिटोरियम में 13 जुलाई 2019 को दो दिवसीय सांख्यिकी और सतत विकास के लक्ष्यों पर एक राष्ट्रीय संगोष्ठी सह कार्यशाला का उद्घाटन सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय MOSPI में सचिव और भारत के मुख्य सांख्यिकीविद प्रवीण श्रीवास्तव ने किया है। इसके महत्वपूर्ण बिंदु है, लखनऊ विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर एसपी सिंह ने उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता की है। पहली बार राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ ने एक टाइम यूज सर्वेक्षण शुरू किया है, जो कि समय की स्थिति और लोगों, विशेषकर महिलाओं की अवैतनिक आर्थिक गतिविधियों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करेगा। टाइम यूज सर्वेक्षण की जरूरत लंबे समय से महसूस की जा रही थी। सर्वेक्षण वर्तमान में चल रहा है और दिसंबर 2019 तक खत्म हो जाएगा। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एक अक्टूबर 2019 से एक अनिगमित क्षेत्र उद्यमों के वार्षिक सर्वेक्षण ASUSE शुरू करने जा रहा है। यह सर्वेक्षण विनिर्माण, व्यापार, रोजगार सहित अन्य सेवाओं के क्षेत्र में अनिगमित और गैर कृषि प्रतिष्ठानों की आर्थिक तथा परिचालन विशेषताओं पर महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करेगा। सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय में सचिव ने बताया कि सेवा क्षेत्र में डेटा के अंतर को खत्म करने के लिए राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एक जनवरी 2020 से नियमित रूप से सेवा क्षेत्र उद्यम का वार्षिक सर्वेक्षण करने जा रहा है। सेवा क्षेत्र भारत का की जीडीपी में लगभग चौवन प्रतिशत का योगदान है। अगली खबर है, जल शक्ति मंत्रालय के पेयजल और स्वच्छता विभाग डीडीडब्ल्यूएस ने नई DELHI में 12 जुलाई से 13 जुलाई 2019 को ओडीएफ प्लस और जल संरक्षण पर दो दिवसीय राष्ट्रीय योजना कार्यशाला का आयोजन किया है। इसके महत्वपूर्ण बिंदु है, इस कार्यशाला में उनतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के स्वच्छता प्रभारी सचिवों, मिशन निदेशकों तथा राज्य स्तर पर अन्य प्रमुख अधिकारियों ने भाग लिया है। जल शक्ति मंत्रालय के पेयजल और स्वच्छता विभाग डीडीडब्ल्यूएस ने स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत ग्रामीण भारत के 30 राज्य केंद्र शासित प्रदेशों में पाँच दशमलव छह लाख से अधिक गांवों और 622 जिलों ने स्वयं को खुले में शौच से मुक्त ओडीएफ घोषित किया है। जल शक्ति मंत्रालय में राज्य मंत्री श्री रतन लाल कटारिया ने कहा कि 2014 में प्रधानमंत्री ने स्वच्छ भारत मिशन एसबीएम का शुभारंभ किया था। अब अक्टूबर 2019 में लोगों के योगदान के कारण हम इस अभियान की 100 प्रतिशत सफलता की ओर कदम बढ़ा रहे हैं। ओडीएफ प्लस गतिविधियों को संचालित करने और राज्यों एवं जिलों के बीच स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने के लिए ठोस तरल अपशिष्ट प्रबंधन S L W M dashboard ODF plus advisory और ओडीएफ प्लस एवं स्वच्छ ग्राम दर्पण मोबाइल एप्लीकेशन का भी शुभारंभ किया गया है। कार्यशाला के आयोजन के दौरान पाँच तकनीकी सत्रों पर विचार विमर्श किया गया है, जिसका पहला सत्र है ग्रामीण क्षेत्रों में बायोडिग्रेडेबल अपशिष्ट का प्रबंधन करना है, ग्रामीण क्षेत्रों में प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन करना है, ग्रामीण क्षेत्रों में ग्रे जल प्रबंधन करना है, ग्रामीण क्षेत्र में मल अपशिष्ट प्रबंधन एफएसएम करना है, जल संरक्षण और वर्षा जल संचयन पर गहन विचार विमर्श भी करना है। अगली खबर है, फोर लेन डेरा बाबा नानक करतारपुर गलियारा राजमार्ग पर 50% निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। इससे महत्वपूर्ण बिंदु है, गुरदासपुर अमृतसर हाईवे से डेरा बाबा नानक को अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जोड़ने वाले चार लेन राजमार्ग पर निर्माण कार्य पूरे जोरों पर चल रहा है। चार दशमलव एक नौ किलोमीटर लंबे इस राजमार्ग को 120 करोड़ रुपए की लागत से बनाया जा रहा है। भारत सरकार ने 22/11/2018 को करतारपुर साहिब कॉरिडोर परियोजना के विकास को मंजूरी दी थी और 26/11/2018 को भारत के माननीय उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू द्वारा इसकी आधारशिला रखी गई। परियोजना के लिए भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया 14 जनवरी 2019 को शुरू की गई है, जो 21 मई 2019 को संपन्न हुई है। अब तक परियोजना का 50% काम पूरा हो चुका है और राजमार्ग 30 सितंबर 2019 तक पूरा हो जाएगा। पाकिस्तान के अधिकारियों को अवगत कराया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा के भारतीय हिस्से में रावी क्रीक पर बना पर भारत का एक पुल का निर्माण भारत एक पुल का निर्माण कर रहा है और पाकिस्तान की तरफ से बुद्धि रवि चैनल पर पुल का निर्माण करने का भी अनुरोध किया गया है। इसी के साथ हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं। ASHISH THE EDUCATION FOUNDATION में आपका बहुत ही धन्यवाद है। हम आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो आप लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के साथ में प्रेस कीजिए ताकि आने वाले जो लेटेस्ट वीडियो है आपको जल्दी से उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो देखने के लिए तहे दिल से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स।